दोस्तों, क्या आपको पता है कि अगर सूरज गायब हो गया तो क्या होगा? तो चलिए जान लेते हैं इसके बारे में। सूरज के गायब हो जाने की वजह से कुछ ही मिनट में सारे पेड़ पौधे ऑक्सीजन देना बंद कर देंगे। सूरज के गायब हो जाने से चांद भी नहीं दिख पाएगा क्योंकि चांद की अपनी रोशनी नहीं होती। सूरज के गायब हो जाने से कुछ ही दिनों बाद पृथ्वी की टेम्परेचर सात सेल्सियस तक चली जाएगी, जिससे सारा पानी बर्फ बन जाएगा। पानी के बर्फ बन जाने की वजह से इंटरनेट भी बंद हो जाएगा क्योंकि सारे इंटरनेट की ऑप्टिकल फाइबर केबल्स समुद्र के अंदर बिछा होता है, लेकिन पानी के बर्फ बन जाने से सारी केबल नष्ट हो जाएगा। कुछ ही दिनों में पृथ्वी पर मौजूद ज़्यादातर पेड़ पौधे नष्ट हो जाएंगे। इसके चलते शाकाहारी जानवर भी धीरे धीरे मर जाएंगे। एक ही महीने के बाद तापमान 40 सेल्सियस तक नीचे चला जाएगा और हमारी नीले रंग की पृथ्वी बर्फ की वजह से अंतरिक्ष से सफ़ेद रंग की दिखने लगेगी। और बिना सूरज के गुरुत्वाकर्षण के कारण पृथ्वी तेजी से अंतरिक्ष में आगे बढ़ रही होगी और संभव है कि गुरुत्वाकर्षण के कारण पृथ्वी ब्लैक होल में समा जाएगी और कुछ ही सेकंड में सारी पृथ्वी नष्ट हो जाएगी। दोस्तों, अगर सूरज गायब हो गया तो हमें इन सभी समस्याओं से गुजरना पड़ेगा, अगर हम जिंदा रह पाते हैं तब। दोस्तों, अगर आप limitcrossknowledge का नाम पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को ऑल पर रखो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।